हाय फ्रेंड्स, सो आज मैं स्टार्ट करूंगा इंग्लिश का सेशन और इसके अंदर स्टार्ट करेंगे सिनोनिम की सीरीज़। तो सिनोनिम बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है इंग्लिश का, और चूँकि अंग्रेजी में जो भी आप एग्जामिनेशन दे रहे हो, अगर आप 80 नंबर का आपका पेपर आएगा तो आठ नंबर का, आठ नंबर के क्वेश्चंस इंग्लिश के होंगे। तो उन एट में से भी सिनोनिम एंड एंटोनिम बहुत इंपॉर्टेंट है, वो आते ही आते हैं। तो इंग्लिश के सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से एक है सिनोनिम एंटोनिम, एरर करेक्शन जो IBPS के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, और एक होती है आपका पैसेज। सो हम आज मैं स्टार्ट करूंगा विद सिनोनिम, और जो बुक मैं आज रेफ़र कर रहा हूँ उस बुक का नाम है, ये उपकार पब्लिकेशन की बुक आती है, bank clerical cadre main examination. तो जो IBPS कंडक्ट कराती है क्लर्क वाला एग्ज़ाम, देखो RVUNL की सारी परीक्षाएं IBPS कंडक्ट कराती है, और उसके अंदर जो इंग्लिश का सेक्शन होगा उसका लेवल होगा आपके क्लर्क एग्जामिनेशन जितना, पीओ वाला लेवल नहीं होता, जो IBPS PO होता है वो लेवल नहीं होता, ओनली क्लर्क वाला लेवल होता है। तो ये बुक मुझे, मैंने इसको पढ़ा और मुझे इसमें काफ़ी सिमिलैरिटी लगी जो एग्जामिनेशन पैटर्न है हमारा उससे। तो मैं आज इस बुक को रेफ़र करूँगा, और इस बुक के राइटर है डॉक्टर लाल एन सिंह। आप इसको चाहे तो परचेज़ कर सकते हैं, आपको ऑनलाइन मिल जाएगी। अब तो इसका लेटेस्ट एडिशन आ गया होगा, ये शायद एक साल पुराना एडिशन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसका नेम आपने देख लिया है, मैं आपको कंटेंट दिखा देता हूँ इसके अंदर क्या क्या है, और इसी बुक से मैं आपका इंग्लिश का कोर्स कंप्लीट करूँगा। उसके बाद एक और बुक मैं रेफ़र करूँगा जिसके अंदर प्रैक्टिस पेपर है, वहाँ से हम प्रैक्टिस पेपर करेंगे। पहले इसका जो थ्योरी वाला पार्ट है वो कंप्लीट कर लेते हैं, फिर प्रैक्टिस पेपर्स पे भी जाएंगे। तो आप देख सकते हो इसी में से मैं ट्राई करूँगा कि आपको रीजनिंग भी करा दूँ, क्योंकि इसके अंदर रीजनिंग, मैथ्स और इंग्लिश, ठीक है, रीजनिंग, मैथ और इंग्लिश इसमें पूरा दे रखा है। जो आपके RVUNL का जो सिलेबस है उसमें पूरा कवर कर रखा है इस बुक के अंदर। तो मैं ट्राई करूँगा कि इसी से आपको रीजनिंग और मैथ्स भी कंप्लीट करा दूँ और इंग्लिश भी इसी से करवा दूँ। तो तीन तो यहाँ से हो जाएंगे। राजस्थान जीके के लिए मैं मूमल जो करंट अफेयर्स है उसके लिए मूमल का यूज़ कर रहा हूँ, और जो स्टैटिक जीके होगी तो मैं ट्राई करूँगा कि मैं सिखवाल पब्लिकेशन की बुक का इस्तेमाल करूँ, और इसके अलावा मैं स्टैटिक मॉक टेस्ट जो है अपलोड करता रहता हूँ, तो आप वो भी रेफ़र कर सकते हैं। तो चलिए अब आगे देखते हैं इसमें। तो देखिए इसमें पार्ट वन आप, आपको दिख रहा होगा जनरल अवेयरनेस है, ये बैंकिंग वाला आता है, ये हमें नहीं पढ़ना। रीजनिंग वाला मैं इसमें से पढ़ाऊँगा ही, इंग्लिश और आपका न्यूमेरिकल एबिलिटी, और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो जैसे आईए वगैरह की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, तो उनके लिए कंप्यूटर नॉलेज वाला पार्ट भी हम इससे कवर कर लेंगे, क्योंकि इस, इसमें भी बहुत अच्छे क्वेश्चन दे रखे हैं इस बुक में, कंप्यूटर वाले पार्ट में भी। तो मैं अब आपको स्टार्ट कराऊंगा सिनोनिम। तो हम चलते हैं पेज नंबर 349 पे, तो वहाँ पे सिनोनिम दे रखा है।
ठीक है, तो ये नाइन्थ चैप्टर है इंग्लिश का, सिनोनिम और सिमिलर वर्ड्स। तो देखिए क्लर्क में भी अच्छे लेवल के सिनोनिम वर्ड्स आते हैं, तो आपको बहुत ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। आप बिल्कुल भी इसको लाइट लाइटली मत लीजिए, क्योंकि इसमें बहुत बहुत कंफ्यूजिंग ऑप्शंस आ जाते हैं। और सबसे बड़ी बात आती है, इसमें पांच ऑप्शन आते हैं। बैंक के एग्जामिनेशन में पांच ऑप्शन आते हैं, IBPS वाले पांच ऑप्शन देते हैं, RVUNL के अंदर भी पांच ऑप्शन ही आएंगे इंग्लिश के अंदर। इसलिए आप इसमें थोड़ा जो है क्लेवरली आप इसमें प्रिपरेशन करो ताकि आप वहाँ पे कंफ्यूज ना हो। तो मैं यहाँ पे आज फाइव वर्ड्स आपको कराऊंगा, तो फाइव क्वेश्चन कराऊंगा, उसके अंदर टोटल थर्टी वर्ड्स हो जाएंगे आपके। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो से मैं ट्राई करूँगा कि जो है सेंटेंस भी जो है आपको करा दूँ, सेंटेंस बना बना के आपको दिखा दूँ कैसे करते हैं। ठीक है, ताकि आपको वर्ड्स आराम से याद हो जाए। तो पहला सिनोनिम, ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन पे मैं आपको दिखा रहा हूँ ये। तो you can see here vexed. पहले आप डायरेक्शन देख लो, डायरेक्शंस पढ़ लेते हैं। In the following test each problem which consist of a numbered word और short phrase is followed by five words. You should choose the word, the one word whose meaning is closest to that of the numbered word और फ्रेज। मतलब जो आपको बोल्ड में दे रखा है इसके समीप, इसके सबसे ज़्यादा सिमिलर कौन सा वर्ड, कौन सा वर्ड है, ठीक है, तो वो हमें बताना है। एक बार मैं इसको सिंगल व्यू कर देता हूँ, ठीक है, ओके। तो फर्स्ट वर्ड है आपके पास वैक्स्ड। ठीक है, मैं यहाँ पे पांचों शब्दों की जो मीनिंग है वो भी बताऊंगा, जो नीचे पांच पांच ऑप्शन दे रखे हैं, एक एक ऑप्शन को मैं आपको डिटेल में डिस्कस करके बताऊंगा कि इसका मतलब क्या होता है। तो देखिए वैक्स शब्द क्या होता है, तो वैक्स शब्द का मतलब होता है कोई भी चीज़ जो डिबेटेबल हो, मतलब जिस पे बहस की जा सकती हो, जो विवादास्पद हो, हिंदी में बोलते हैं विवादास्पद, या किसी चीज़ से आप परेशान हो रहे हो, चिढ़ रहे हो, अनोइंग हो रहे हो, तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा वो होगा अनोइंग, परेशान होना, चिढ़ना। जैसे जो है सपोज़ आप एक कलीग है, आप काम कर रहे हो और वो आपको परेशान कर रहा है, तो आप उससे उससे अनॉय हो रहे हो, तो वहाँ पे आप वैक्स वर्ड यूज़ कर सकते हो। ठीक है, देखिए अनोइंग इसका सही आंसर आ जाएगा। अब हम अदर ऑप्शंस भी देख लेते हैं, अदर ऑप्शंस क्या क्या है। रिकरिंग, तो रिकरिंग अगर आपने फिजिक्स पढ़ी होगी तो वहाँ पे आवर्ती आवर्ती फलन वगैरह आते हैं, ठीक है, मैथमेटिक्स में भी आता है। तो रिकरिंग मतलब होता है जो चीज़ बार बार हो रही हो। आपने दोलन पढ़ा होगा, ठीक है, ऑसिलेशन वगैरह पढ़े होंगे फिजिक्स में, तो वहाँ पे क्या होता है, बार बार जो है आवर्ती होती है, आवर्ती हम उसमें मापते भी हैं, तो आवर्ती का मतलब होता है रिकरिंग। ठीक है, रिकरिंग मतलब आवर्ती होना, किसी चीज़ का बार बार आना, बार बार पुनरावर्ती होना, ठीक है, बार बार पुनरावर्ती होना।
थर्ड इज अनरिजॉल्वेबल। तो अनरिजॉल्वेबल मतलब होता है अनिर्णित, जिसका कोई सॉल्यूशन नहीं निकला हो। सपोज कोई आ, जैसे कोई मैच चल रहा है, ठीक है, और वो टाई हो जाए, ठीक है, टाई हो गया मतलब ना किसी को ट्रॉफी मिली और मतलब किसी को भी ट्रॉफी नहीं मिली और मैच टाई हो गया, तो वो अनरिजॉल्व रह गया, मैच टाई हो गया। या आप समझ लो कोई इशू है, कोई लैंड इशू चल रहा है, उसमें किसी भी पक्ष को अभी तक कुछ भी उसमें जो है ना जीत मिली ना हार मिली, तो उसको बोलते हैं अनरिजॉल्व इशू, जो अभी तक किसी मतलब किसी को भी उसमें सक्सेस ना मिली हो उस चीज़ में, तो उसको बोलते हैं अनरिजॉल्व इशू। अब हम आते हैं फोर्थ ऑप्शन क्या है यहाँ पे, कॉम्प्लेक्स। कॉम्प्लेक्स का मतलब होता है जटिल, ठीक है, जटिल। जटिल मतलब इसको इंग्लिश में एक और चीज़ बोलते हैं कंपाउंड। कंपाउंड इंटरेस्ट आपने पढ़े होंगे, तो जो कंपाउंड वर्ड होता है उसका मतलब होता है जटिल। वहाँ पे हम चक्रवर्ती बोलते हैं, पर कंपाउंड वर्ड का एक और मतलब होता है जटिल। तो कंपाउंड का एक सिनोनिम क्या होता है, कॉम्प्लेक्स, ठीक है। अब ये डेंजरस का मतलब आपको पता ही होगा, खतरनाक। तो यहाँ पे सही उत्तर क्या हो जाएगा, अनोइंग। चलिए नेक्स्ट पे, इवॉल्व। अब इवॉल्व का मतलब तो आपको पता ही होगा, आपने बहुत जगह सुना भी होगा। इवॉल्व मतलब होता है विकसित होना, ठीक है। इवॉल्व मतलब होता है विकसित होना, विकसित होना। तो ह्यूमंस हैं जो विकसित हो चुके हैं, सबसे ज़्यादा हम विकसित हुए हैं इस अर्थ पे, तो वहाँ पे हम इवॉल्व वर्ड का यूज़ करेंगे, विकसित होना। तो अब आप बताइए इसमें क्या सही उत्तर आएगा। आप चाहे पाँच सेकंड टाइम लीजिए, इसको वीडियो को पॉज कीजिए और बताइए इसमें क्या उत्तर आएगा। ठीक है, तो मैं इसका उत्तर आंसर दे देता हूँ। इवॉल्व का आएगा डेवलप, ठीक है, डेवलप मतलब इवॉल्व होना, विकसित होना। अब मैं जो अदर वर्ड्स हैं उनके मतलब भी बता देता हूँ। इंट्रोड्यूस, इंट्रोड्यूस क्या होता है? इंट्रोड्यूस मतलब होता है परिचय करवाना, ठीक है, परिचय करवाना, या फिर एक इसका दूसरा मतलब होता है शुरुआत करना। तो परिचय या शुरुआत, ये इसका मतलब हो जाएगा इंट्रोड्यूस का मतलब। अब स्टार्ट का मतलब भी शुरुआत करना ही होता है, ठीक है, शुरुआत करना, स्टार्ट का मतलब शुरुआत करना होता है। डेवलप मतलब मैंने बता दिया, इवॉल्व। अबेंडन मतलब होता है कि इसको त्याग देना, ठीक है, अबेंडन मतलब होता है क्विट करना। इसका सबसे आसान जो सिनोनिम है वो है क्विट करना। नेक्स्ट पे आते हैं हम। इस्टेब्लिश मतलब यार किसी चीज़ की स्थापना करना, ठीक है, आपने यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश कर दी मतलब यूनिवर्सिटी की स्थापना कर दी, तो स्टैब्लिश का मतलब हो जाए, उसका मतलब होगा स्थापना। थर्ड पे चलते हैं अब हम हमारे, तो थर्ड है हमारा अनअबेटेड, ठीक है। तो अनअबेटेड का मतलब होता है, अगर आपने ये वर्ड सुना होगा, असूक्ष्म, अशूर्ण भी बोलते हैं इसको, अशूर्ण या असूक्ष्म जो भी आप प्रोनाउंस करो इसको, तो ये उसका, इसका मतलब होता है अनअबेटेड। और इसको इंग्लिश में हम बोलेंगे अनऑल्टर्ड, मतलब जो बदला ना हो, जिसमें कोई चेंज ना हो, अनऑल्टर्ड। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अनऑल्टर्ड। अब हम और वर्ड्स को भी देख लेते हैं, इसमें ऑप्शन क्या क्या दे रखा है। तो इसमें एक ऑप्शन दे रखा है अनसिम्पैथेटिक। तो भाई सिंपैथेटिक मतलब होता है यार सहानुभूति रखना, तो अनसिम्पैथेटिक मतलब जो सहानुभूति ना रखता हो, जो बेदर्द हो, जो निष्ठुर हो। सपोज किसी ने बुखार, भिखारी को भगा दिया तो वो बेदर्द है, वो अनसिम्पैथेटिक है, उसने उसकी हेल्प भी नहीं करी और हेल्प करने के बजाय उसको मार के भगा दिया। तो ऐसे इंसान के लिए हम क्या वर्ड यूज़ करेंगे, अनसिम्पैथेटिक, ठीक है। नेक्स्ट जो नेक्स्ट ऑप्शन वो है अनपैरेलल्ड, इसको बोलते हैं अद्वितीय। अद्वितीय, ये आपने वर्ड सुना होगा हिंदी में। जैसे ताजमहल है उसकी खूबसूरती अद्वितीय है, the Taj Mahal has unparalleled beauty. तो इसका ये सेंटेंस हम बना सकते हैं, the Taj Mahal has unparalleled beauty, क्योंकि ताजमहल की सुंदरता अद्वितीय है, ऐसा कोई मॉन्यूमेंट दूसरा दुनिया में नहीं है। तो हम उसके लिए वर्ड यूज़ कर सकते हैं अनपैरेलल्ड। और इसका सिनोनिम होता है, अनपैरेलल्ड का सिनोनिम होता है अनमैच। अनमैच मतलब जिसके जैसा कोई दूसरा ना हो, या अनुपम भी बोल सकते हो आप इसको। नेक्स्ट पे हम आते हैं अनकॉम्प्रोमाइजिंग, ठीक है। अनकॉम्प्रोमाइजिंग मतलब होता है जो समझौता ना करता हो, ठीक है, जो हटीला हो। जैसे जब इंडिया और पाकिस्तान की पीस टॉक्स होती हैं तो भारत का स्टैंड क्या होता है, अनकॉम्प्रोमाइजिंग होता है। हम झुकने को तैयार नहीं होते किसी भी चीज़ पे, क्योंकि हमारे यहाँ पे कोई गलती नहीं होती। तो पीस टॉक्स में जो भारत का स्टैंड होता है वो अनकॉम्प्रोमाइजिंग होता है, क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी का इशू होता है, ठीक है, नेशनल प्राइड का इशू होता है, तो वहाँ पे हम अनकॉम्प्रोमाइजिंग स्टैंड यूज़ करता है इंडिया। तो इसी तरह के एग्जाम्पल से आप जो है वर्ड सीख सकते हो। नेक्स्ट हम देखते हैं अनएक्सपेक्टेड। तो अनएक्सपेक्टेड मतलब अप्रत्याशित, जो हमें पता ही ना हो, सडन हो जाए जो मतलब, ठीक है। तो इसका सिनोनिम क्या होता है अनएक्सपेक्टेड का, सडन, अचानक हो जाए जो चीज़, S U double D E N, sudden, ठीक है। ओके, तो ये आपका हो गया अनअबेटेड। इसका आंसर क्या हो जाएगा अनअबेटेड का, अनऑल्टर्ड। चलिए नेक्स्ट सिनोनिम पे चलते हैं। ओके, हारमोनी। तो हारमोनी तो आपने सुना ही होगा कि हमें हारमोनी बना के रखनी चाहिए, मतलब मधुर संबंध। जैसे हिंदू एंड मुस्लिम को हारमोनी रखनी चाहिए आपस में, तो उसको बोलते हैं मधुर संबंध, ठीक है, मधुर संबंध, इसको हारमोनी को बोलते हैं मधुर संबंध। और इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे फिर, अकॉर्डेंस, ठीक है। तो ए उत्तर इसका सही हो जाएगा, ए अकॉर्डेंस मतलब हारमोनी होता है। अब नेक्स्ट वर्ड पे आता है बी ऑप्शन का देखा इनकॉन्ग्रुइटी, ठीक है, इनकॉन्ग्रुइटी। इनकॉन्ग्रुइटी का मतलब होता है भाई विषमता, विषमता, इसको बोलते हैं विषमता, ठीक है।
आ, इसको और क्या बोल सकते हैं, इसको बोल सकते हैं विसंगति। और इसका सबसे अच्छा सिनोनिम होता है इनकॉन्ग्रुइटी का इनकंसिस्टेंसी, इनकंसिस्टेंसी, ठीक है, ये इसका सिनोनिम होता है इनकंसिस्टेंसी, मतलब असंगति, मतलब विषमता, विसंगति, कुछ भी बोल सकते हैं इन तीनों में से। अब हम आते हैं नेक्स्ट पे डिस्क्रिपेंसी। तो भाई देखो ये, ये दोनों सिनोनिम होते हैं, डिस्क्रिपेंसी और इनकॉन्ग-, इनकॉन्ग्रुइटी, ये दोनों सिनोनिम है। तो ठीक है, यहाँ पे तो आपको सीधा दिख रहा है डिस्क्रिपेंसी मतलब भी इनकंसिस्टेंसी होता है और उसका मतलब इनकॉन्ग्रुइटी भी होता है। नेक्स्ट आता है रिपल्शन, ठीक है, तो रिपल्शन मतलब होता है यार विरोध करना, ठीक है, विरोध करना, किसी का विरोध करना। इम्पल्स, इम्पल्स होते हैं भाई उत्तेजना, ठीक है, उत्तेजना को बोलते हैं इम्पल्स। इसको एक और वर्ड इसके लिए यूज़ करते हैं उत्तेजना के अलावा, जिसको बोलते हैं मनोवेग, मनोवेग, ठीक है, यह ये ऑप्शन हमारा हो गया। तो फोर्थ वाला कंप्लीट कर लिया हमने। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। एंट्रेंस आपने सुना ही होगा, ये तो एंट्रेंस एग्जामिनेशंस होती है, दाखिला परीक्षा, प्रवेश परीक्षा। तो एंट्रेंस मतलब क्या होता है, दाखिला। तो दाखिला के लिए यहाँ पे सही सिनोनिम क्या होगा, यहाँ पे होगा accession. Accession would be the right synonym for entrance word. तो एक्सेशन मतलब भी प्रवेश या दाखिला होता है। तो चलिए अब इसके अलावा ईग्रेस देख लेते हैं भाई। ईग्रेस इसका बिल्कुल उल्टा होता है। ईग्रेस मतलब होता है एग्जिट करना, यानी बाहर निकलना। तो ईग्रेस मतलब एग्जिट करना होता है। ससेंट, ये देखो यहाँ पे सी मिसिंग है, इसकी स्पेलिंग ये नहीं होती, इसकी स्पेलिंग होती है, देखो ससेंट की स्पेलिंग होती है S U double C I N C T होता है, यहाँ पे सी मिसिंग है, एन के बाद सी आएगा, ठीक है, ससेंट बोलते हैं इसको। तो ससेंट मतलब क्या होता है, ससेंट मतलब होता है समरी, यानी संक्षिप्त, संक्षिप्त, ठीक है, संक्षिप्त। और संक्षिप्त का दूसरा नाम समरी बोलते हैं इसको इंग्लिश में, या इसको आप बोल सकते हो B R I E F, brief, ठीक है, ससेंट मतलब ब्रीफ या समरी। ओके, नेक्स्ट है ऑडेशियस। ऑडेशियस मतलब होता है भाई निडर, साहसी, निडर, साहसी। तो एक वर्ड जो यूज़ करते हैं हाउ डेयर यू, तो हाउ डेयर यू का मतलब होता है जो डेयर उसमें वर्ड होता है ना, उसका मतलब होता है हिम्मत, और डेयर इसका आपका सिनोनिम है, साहसी भी बोलते हैं उसको, ठीक है, तुम्हारा साहस कैसे हो ये करने की, या तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कहने की। तो यहाँ पे हम ऑडेशियस वर्ड भी यूज़ कर सकते हैं। अब नेक्स्ट इसमें आता है आपका प्रिजम्पशन। तो प्रिजम्पशन पे हम बात कर लेते हैं। प्रिजम्पशन का मतलब होता है कोई भी धारणा बना लेना, ठीक है। तो इसको क्या बोलेंगे हम, धारणा, और धारणा को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, ओपिनियन, ओपिनियन। तो मैं आपको तीस शब्द करवा चुका हूँ इन पाँचों, पाँच, पाँच क्वेश्चंस के अंदर मैंने आपको तीस जो है क्वेश्चन करा दिए एक तरह से।
इनके सिनोनिम भी मैंने बताया और सबके अर्थ भी बता दिए और सबके इंग्लिश मीनिंग भी बता दी, ठीक है, ये सारे जितने भी हैं। तो मैं नेक्स्ट लेक्चर में अब कोशिश करूंगा कि 10 वर्ड्स ले लूँ, तो टोटल जो है आपके कितने हो जाएंगे 60, एक तरह से 60 वर्ड्स मैं कंप्लीट कराता चलूँगा। तो आप एक बार इन लेक्चर्स को बार बार रिवाइज़ कर लेना, जिससे आपके जो है ये माइंड में जो अच्छे तरीके से हो जाए। मैं अगली बार कोशिश करूँगा इनका कि इनको एक किसी भी शीट पे पढ़ाऊँ या आपको किसी पीपीटी के माध्यम से पढ़ाऊँ, वहाँ पे मैं एग्जाम्पल के साथ पढ़ाऊँगा तो आपके आपको बहुत अच्छे से याद हो जाए। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको किस तरीके से पढ़ना है, विद एग्जाम्पल बताऊँ या फिर जैसे चल रहा है वैसे चलने दूँ, ठीक है। तो उसके बाद मैं कोशिश करूँगा कि सिनोनिम और एंटोनिम एक साथ ही सीरीज चलाऊँ, तो हो सकता है अगला लेक्चर में एंटोनिम का लाऊँ, फिर हम पैरेलली एंटोनिम सिनोनिम कंप्लीट करके फिर मैं जो है वन वर्ड वाला पार्ट और फिर उसके बाद स्टार्ट कर दूँगा आपका सेंटेंस करेक्शन वाला पार्ट, ठीक है। तो इंग्लिश में तो ये सारे, और मैंने इसकी अलग से प्लेलिस्ट बना दी है, प्लीज़ आप उसको चेक करो, उसमें मैंने ऑलरेडी एक लेक्चर डाल रखा है और ये लेक्चर भी मैं डाल चुका हूँ प्लेलिस्ट में, तो आप इसको भी वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। तो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय राजस्थान।